Hello students, वोगत है आपका एक और ने वीडियो में आज हम Thomas Hardy की famous novel Far From The Madding Crowd की summary को अच्छी तरीके से समझ रहे हैं इस novel में Thomas Hardy ने हमें बादशीबा नाम के एक लड़की के बारे में बताया है कि कैसे उसके कई relationships होते हैं और finally वो किसके साथ अपने life को spend करती है इसके बारे में इस novel में बताया गया है तो चले अब हम लोग novel की introduction को देखते हैं और उसके बाद फिर summary को start करते हैं So ये जो novel है उसका publication हुआ था 1874 में और ये Thomas Hardy की fourth novel है और ये काफी ज़्यादा successful हुई थी और सबसे पहले बार ये unanimously यानि बिना किसी नाम के चपि थी as a monthly serial in Cornhill magazine तो Cornhill magazine एक magazine थी जिसमें इसे publish किया जाता था एक serial के तौर पे हर महीने और इसे बहुत जादा readership मिली बहुत सारे लोग इसे पढ़ा करते थे और बाकी novels की तरह Thomas Hardy की ये novel भी Wessex में ही situated है तो Thomas Hardy ने एक Wessex नाम की जगा को imagine किया था जहां पे उनकी सारी कहानिया होती है और ये जो Wessex है वो England के Southwest में है तो इस novel में हमें बाचीवा एवर्डीन के बारे में बताया है और उसके relationships के बारे में बताया है जिन में William Boldwood जो की उसका पडोसी होता है इसके अलावा Gabriel Oak जो की एक shepherd यानि भेडबकरी चराने वाला एक इनसान होता है और एक soldier होता है जिसका नाम होता है Sergeant Troy इन सभी के साथ बाचीवा के relations होते हैं और इसी के बारे में इस novel में बताया गया है तो चले अब हम लोग समरी को स्टार्ट करते हैं तो novel के शुरुआप में बाचीवा को दिखाया जाता है जो के एक सुन्दर और और उसके पास लेकिन जादा कोई पैसे वैसे नहीं होते उसे Gabriel Oak मिलता है जो की एक farmer था और वो बाचीवा जो है एक शाम उसकी life बचाती है जब आग लग जाती है तो वो Gabriel Oak को बचा लेती है और तब Gabriel कहता है कि तुम उसे शादी कर लो लेकिन वो मना कर देती है और कहती है कि नहीं मुझे तुम पसंद नहीं हो उसके बाद फिर बाचीवा को उसके अंकल का बड़ा सा फार्म मिल जाता है इनहरिटेंस में उसके अंकल के मरने के बाद सारी संपती बाचीवा को मिल जाती है और वो वेदर बरी नाम के एक टाउन में एक कजबे में यानि पासी के एक टाउन में वो चली जाती है उसके बाद फिर Gabriel का जो फार्म होता है उसके उपर एक मुसीबत आ जाती है और उसके सारी जो भेड़े हैं उससे चिन जाती है और इसलिए उसे फार्मिंग छोड़ना पड़ता है और काम की तलाश में वो वेदर बरी जाता है और वहाँ पर जब वो एक लोकल फार्म को आग से बचाता है तो वहाँ की जो उनर होती है उससे वो पुछता है कि क्या आपको एक शेपर्ड की जरौत है आपकी शीप वगेरा और जानुरों की देखभाल करने के लिए क्या आपको किसी नौकर की जरौत है तो तब उसे पधा चलता है वहां की जो owner है वो बाठीबा ही है और बाठीबा उसे काम पर रख लेती है और जब बाठीबा अपने farm को संभाल रहे होती है तब उसकी मुलाकाथ उसके neighbor से होती है पडोसी से होती है जिसका नाम होता है Mr. Bolwood Mr. Bolwood के साथ बादशीबा एक दिन मजाग करती है और वो उसे एक चिट्टी बेचती है और मजाग में उस पर लिखती है Mary Me Bolwood को लगता है कि बादशीबा सीरियस है और वो इस बाद से उपसेस्ट हो जाता है और इस तरीके से वो उसका सेकेंड सूटर बन जाता है वो उसे बार-बार कहता है कि तुम उसे शादी कर लो Bolwood काफी अमीर और हैंडसम था और बहुत सारी औरतें उसके पीछे पड़ी हुए थी लेकिन बादशीबा उससे शादी करने से मना कर देती है क्योंकि वो उससे प्यार नहीं करती थी लेकिन बाद में वो फिर से अपने डिसिजन को रीकंसेडर करने के बारे में सोचती है तब गेबरियल जो है वो उसे रिब्यू करता है यानि कि उसे डांटा फट करता है और कहता है कि तुमने बोल्ड बूट जैसे इंसाम से शादी करने के बारे में कैसे सोच लिया वो तुम्हारे लायक नहीं है लेकिन बादशीबा को यह बात पसंद नहीं आती और वो उसे अपने जॉब से निकाल देती है लेकिन फिर बादशीबा के जितनी भी शीजिजए पोती है वो bloat नाम की विमारी से मरने लगती है और उसे ये पता चलता है कि Gabriel ही वो इंसान है जो उसकी sheep को ठीक कर सकता है जो उसकी भेणों को सही कर सकता है और finally उसे Gabriel के सामने जाकर भीग मागनी पड़ती है कि तुम प्लीज आकर मेरे भेणों को संभालो और वो उसे उसकी job वापस दे देती है और उनकी friendship पहले जैसी हो जाती है और उसी रात बाचीबा को एक handsome soldier मिलता है जिसका नाम होता है Sergeant Troy और बाचीबा को ये बात बिल्कुल नहीं पता थी कि Sergeant Troy जो था उसने पहले ही उसका एक वहीं की एक लड़की के साथ affair चल रहा था और वो लड़की pregnant हो गई थी जिसका नाम था Fanny Robin और Fanny Robin जो थी वो बाचीबा की servant रही थी पहले यानि बाचीबा फैनी को जानती थी तो Troy जो था वो बाचीबा को पसंद करने लगता है और ये बात BOLLDWOOD यानि बाचीबा का जो नेवर है BOLLDWOOD इसका जो पडोसी है उसे ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आती बाचीबा travels to Bath to one Troy बाचीबा बात जाती है और ट्रॉइ को यानि soldier को मना करती है कि तुम बचकर रहना और वो जो बोल्डूर है वो बहुत जादा नाराज है लेकिन फिर भी ट्रॉय कहता है कि तुम उचसे शादी कर लो और इतना सब होने पर भी गेबरियल बादशीबा का फ्रेंड बना रहता है लेकिन वो इस शादी से खुश नहीं था वो कहता है कि तुम उस सोलजर के साथ खुश नहीं रहोगी लेकिन फिर भी बादशीबा उस सोलजर के साथ शादी कर लेती है उसके बाद फिर शादी के बाद प्रॉय जो था वो फैनी से मिलने जाता है फैनी बहुत ज़ादा बिमार थी और गरीब भी थी और बाद में जब वो अपने बच्ची को जनम देती है तब वो child birth में मर जाती है और दोनों बच्ची और Fanny को एक ही coffin में रख दिया जाता है और तब फिर बादशीवा को जब भी पता चलता है कि Fanny ने एक बच्चे को जनम दिया है और उसका father जो है वो ही soldier Troy है तब बादशीवा को ये बात बहुत बुरी लगती है तो जब उस soldier को पता चलता है कि बादशीवा को सब पता चल चुका है तो उसे बहुत जादा शरम आती है और उसे बहुत जादा दूप भी होता है Fanny के मरने पर तब वो वहाँ से भाग जाता है और वो समुद्र में डूप जाता है लेकिन उसे एक boat बचा लेती है लेकिन वो घर नहीं आता तो सबी लोग सोच लेते हैं कि शायद Troy जो है वो मर चुगा है और इसलिए बोल्ड बुर्ड फिर से आता है और बाचीबा से कहता है कि तुम उसे शादी कर लो Troy sees बाचीबा at a fair उसके बाद फिर Troy जो की मरा नहीं था वो बाचीबा को एक मेले में देखता है और कहता है कि तुम वापस आ जाओ बाचीबा एक Christmas party रखता है जिसमें बाचीबा को गुलाता है फिर से उसे प्रपोस करता है और जैसे वो accept करने वाली होती है तब Troy वहाँ आ जाता है बाचीबा ये सब देखकर चिलाती है और बाचीबा तभी Troy को shoot करके मार देता है और इसलिए बोल्ड वूड को उम्र कैद हो जाती है जेल में और ये सारे problems के दोरान बाचीबा जो थी वो अपने पुराने friend और जो उसका only friend था real friend Gabriel उसके साथ रहती है Gabriel ही उसका trustworthy friend शाबित होता है when he gets notice that he is leaving her employee तो जो Gabriel कहता है कि मैं अब यहां से जा रहा हूं क्योंकि लोगों को शक है और लोग बोल रहे हैं कि भाई मैं तुम से प्यार करता हूं और तुम से शादी करना चाता हूं तो जो वो कहता है कि मैं ऐसे जा रहा हूं तो बाचीबा रियाइस करती है कि Gabriel कितना important है उसके लिए और वो नहीं चाहती कि वो जाए और इसलिए कुछ महिनों बाद फिर बादशीबा Gabriel से शादी कर लेती है और तब तब गेबरियल जो था एक काफी सम्रद बेलिफ बन जाता है बेलिफ एक officer होता है तो Gabriel अब गरिब भी नहीं था वो काफी अमीर भी था और इस तरह की से बादशीबा और Gabriel की शादी हो जाती है यहीं पर हमारी story खत्म हो जाती है I hope आपको यह समझ में आई होगी तो चलिए अब हम लोग मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तके के लिए बाई